हाय एवरीवन, आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी vegetable khichdi की बहुत ही हेल्दी और आसान रेसिपी। ये बनाने में जितनी आसान है, खाने में ये उतनी ही टेस्टी और हेल्दी है।
Hi friends, मैं हूं रुपिंदर और आप हैं मेरे साथ Cooking with Rupinder पर।
फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो आप इन्हें लाइक करें, शेयर करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ में जो बेल आइकन है उसे भी ज़रूर प्रेस कर दें। तो चलिए फटाफट से बना लेते हैं vegetable khichdi. तो khichdi बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे चावल, धुली हुई मूंग दाल और धुली हुई मसूर की दाल। यहाँ पर ले रही हूँ मैं आधा कप चावल, आधा और आधा कप ही लिया मैंने दोनों दालें मिक्स करके। इन्हें मैंने अच्छी तरह से वॉश कर लिया। इन्हें डाल देंगे कुकर में और अब मिक्स करेंगे नमक और थोड़ी सी हल्दी और इसमें मिलाएंगे हम इसमें तीन गिलास पानी। मतलब जित अगर एक गिलास आपका सामान है चावल और दाल तो इसमें आप तीन गिलास पानी डालेंगे और इसमें तीन सीटी आने देंगे। यहाँ पर ले रही हूँ मैं वेजिटेबल्स। तो यहाँ पर लिया मैंने एक प्याज बारीक काट लिया उसे, एक गाजर ली मैंने उसे बारीक काट लिया, कुछ दाने लिए मैंने मटर के और ली मैंने बारीक कटी हुई बीन्स और कुछ हरी मिर्च। आप यहाँ पर अपनी पसंद की कोई भी सीजनल vegetable यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको अच्छी लगती है। यहाँ पर लेंगे हम एक चम्मच घी का और इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, एक लाल मिर्च और अब इसमें मिला देंगे हम बारीक कटी हुई प्याज और मिर्चें भी साथ में डाल देते हैं। इसे हम हल्का सा सौते कर लेंगे और अब इसमें थोड़ी सी मैं डाल दूंगी हींग, एक पिंच। ये डाइजेशन के लिए बहुत अच्छी होती है, तो इसे भी आप अच्छी तरह से पका लें, थोड़ा सा भून लें इसे मीडियम फ्लेम पर। और अब इसमें मिला देंगे हम बाकी की सब्जियां। तो सबसे पहले मिला देते हैं मटर, बारीक बीन्स, हल्का सा भून लें आप। और अब मिला देते हैं हम इसमें गाजर। और अब इन सब्जियों को हम सेमी कुक करेंगे, मतलब सिर्फ इतना ही कुक करेंगे कि ये पक भी जाएं और इनमें क्रंच भी बना रहे। तो अब इसको ढक देते हैं और देखिए हमारी सब्जियां पक चुकी हैं। ये मतलब बिल्कुल पूरी तरह से पकी नहीं है और इनमें क्रंच बचा हुआ है, तो हमें ऐसी ही सब्जियां चाहिए। और अब इसमें डाल देंगे हम थोड़ा सा गरम मसाला, थोड़ा सा जीरा पाउडर, लाल मिर्च डालेंगे इसमें। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंगली डालें, अगर आप तीखा खाते हैं तो ज़्यादा डाल सकते हैं, नहीं खाते तो कम डालें। अच्छी तरह से मिला लें सारे मसालों को। और अब इसमें डाल देंगे हम खिचड़ी जो हमने कुक करी थी, इसे हम तीन सीटियाँ लगाकर पकाया था। तो बस अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। तो फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी और टेस्टी vegetable khichdi रेडी है। तो आप भी ट्राई करें इस बहुत ही हेल्दी और tasty weight lose vegetable khichdi को। तो मैं आपसे मिलूंगी नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक बाय एंड टेक केयर और आप बने रहिए मेरे वीडियोस के साथ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।